दोस्तों नमस्कार। हमारे इंटरव्यू की श्रृंखला जिसमें राजस्थान के जितने भी टॉपर्स हैं हर विषय में, मैं आप लोगों को उनसे रूबरू करवाता हूं। उद्देश्य एक ही रहता है कि इस पाने की जबरदस्त इच्छा के साथ हमें एक ऐसे निर्देशन में आगे बढ़ना है, ऐसे अभ्यर्थियों ने जिन्होंने अपने आप को साबित किया है, जिन्होंने बताया है कि यदि सही दिशा में सही रणनीति के साथ यदि मेहनत की जाए तो निश्चित रूप से यह संभव है कि हम किसी भी बड़े से बड़े एग्जाम को टॉप कर सकते हैं। आज हमारे साथ राजस्थान में फर्स्ट रैंक लाने वाले पीयूष जी इंग्लिश विषय में, स्पेशली इंग्लिश का नाम आते हमें लगता है कि यार इंग्लिश एक ऐसा विषय है जो आज की बहुत बड़ी जरूरत है, एक बहुत बड़ा आने वाला समय है इस विषय का। उस विषय में पूरे राजस्थान में इन्होंने फर्स्ट रैंक लेके आए हैं। छोटी सी आयु है, जिंदगी का पहला कंपटीशन था और इस पहले ही कंपटीशन में इतनी अच्छी रैंक के साथ किसी एग्जाम को क्रैक करना, मतलब कहीं ना कहीं इस बात को साबित करता है कि शायद इन्होंने वो गलतियां नहीं की जो गलतियां हम करते रहते हैं और उन गलतियों को अपन सुधारते नहीं हैं और एक लंबा समय लग जाता है और हमें लगने लग जाता है शायद हमारी किस्मत खराब है। किस्मत खराब होती नहीं है, बस फर्क इतना होता है कि सफल इंसान जो गलतियां हम लोग करते हैं वो गलतियां वो नहीं करता है। वो उन लोगों से पूछता है कि वो गलतियां क्या की और उन गलतियों से बचते हुए एक दिन उस एग्जाम में टॉप कर जाता है। और हम उन गलतियों में उलझते हुए, कॉन्फिडेंस को गिराते हुए, घबराते हुए और सिर्फ हारने की बातें करते हैं। पीयूष जी आपका बहुत अभिनंदन है, स्वागत है। पीयूष जी स्पेशली झुंझुनू जिले से बिलोंग करते हैं, याद रखना। और बहुत खुशी हुई कि आपने पूरे राजस्थान में इस विषय में और इतनी छोटी सी उम्र में आपने इस पद को पाया है, क्योंकि कॉलेज लेक्चर बनना, असिस्टेंट प्रोफेसर बनना एक ड्रीम जैसा होता है। क्योंकि हम जिस कॉलेज में पढ़ते हैं हमारे मन में आता है कि काश क्या मैं भी कॉलेज में पढ़ाऊंगा, तो बड़ा एक सपना सा होता है। और आपने इतनी छोटी सी उम्र में इस सपने को सच किया है। पीयूष जी बहुत अभिनंदन और स्वागत है। और पहली चीज मैं आपसे ही पूछना चाहूंगा, क्या आपका रियल में ये ड्रीम था क्या, या आप कहीं और दूसरी लाइन में जाना चाहते थे और ये अवसर आया और आपने इसको दिया और आपका हो गया? थोड़ा सा बताएं बच्चों।
First of all, thank you so much, sir, for giving me this opportunity to express myself. Actually, जब मैं पहले 12th के बाद इनरोल हुआ था दिल्ली यूनिवर्सिटी में, तो वहाँ जो एटमॉस्फेयर मैंने देखा था कि किस तरह क्लासेस चलती हैं, किस तरह से इंटरेक्शन होता है लिटरेचर का, नॉवल से, स्टोरीज से, पोइट्री से कैसे डील करते हैं लोग, तो मैं इन्फेचुएटेड तो हो गया था कि यही करना है शुरू से ही।
जी,
और फिर इस सब्जेक्ट में लगन भी थी थोड़ी, क्योंकि मैं 11th 12th में भी लिटरेचर का स्टूडेंट रहा था।
ठीक है।
तो मैं पढ़ाना, साथ साथ पढ़ाने का काम भी ऐसे कर देता था कि फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट आए तो साथ साथ सेकंड ईयर वालों को भी कोई उनके कोई क्वेश्चन हो तो ऐसे डील कर लेते थे हम लोग।
जी जी।
फिर मेरा ये एम हो गया धीरे धीरे कि आना तो इसी लाइन में है। घर वाले कहते थे कि दिल्ली छोड़ा है तो यूपीएससी वगैरह की तैयारी कर ले, पर फिर यही था कि जब भी वैकेंसी आएगी और राजस्थान में अपन इसके लिए अप्लाई करते हैं, तो साथ साथ मैं मतलब मेरा मेन फोकस इसी पे रहा हमेशा से।
मेन ड्रीम आपका यही था और सपने सच होते हैं, सबसे बड़ी बात।
बिल्कुल एग्जैक्टली होता है।
तो बहुत सुंदर बात इन्होंने बोली कि पढ़ने के दौरान एक इंटरेस्ट क्रिएट हो गया और एक विद्यार्थी होने के साथ साथ अपने ही साथियों को पढ़ाना शुरू कर दिया, फर्स्ट ईयर के बच्चों को क्लास लेनी शुरू कर दी और कहीं ना कहीं वो पैशन बन गया। और मैं आपको बार बार बोलता हूं, किसी चीज को यदि आप चाहने लग जाते हो ना, तो फिर आप ये जो बातें बोलते हो, थकान होना और होना, ये चीजें आएंगी नहीं। आप देखिए, एक छोटी सी उम्र में इतनी गजब की रैंक के साथ इस पद को पाया है, वो तभी पॉसिबल है जब किसी चीज को आप बहुत ज्यादा चाहने लग जाओ। तो पीयूष जी, आपसे मैं दूसरा सवाल ये पूछना चाहूंगा कि आपने ये सोचा था कि मेरी रैंक फर्स्ट आएगी, या बस आपने अपनी प्रिपरेशन की और ये आउटकम्स था जो आपके लिए बहुत अच्छा था, या मतलब आपके जहन में कहीं ना कहीं था कि मेरी रैंक तो आएगी, क्या था इसका?
रैंक का तो नहीं था सर, क्योंकि मुझे याद है मैंने तैयारी शुरू कर दी थी 2020 के एंड में।
जी।
मतलब वैकेंसी आई थी हमारी दिसंबर में, और मैंने उससे पहले लगभग 2 महीने पहले तैयारी स्टार्ट कर दी थी। तो मेरे को ध्यान है, मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी की लॉ फैकल्टी की लाइब्रेरी थी, तो वहाँ मैं राजस्थान अध्ययन की किताबें जो अपने चलती हैं वो लेके जाया करता था।
अच्छा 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 अच्छा।
तो वहाँ से तो कोई रैंडम चल रहा था कि भाई पता नहीं कब आएगी, तब एक पेस पे करेंगे काम।
हम्म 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 हम्म।
धीरे धीरे जीके पढ़ रहा था, साथ साथ हिस्ट्री वगैरह चल रही थी थोड़ी थोड़ी। फिर धीरे धीरे जब वैकेंसी आई तब ये था कि हाँ अब इसमें पूरा डेडिकेटेड होना पड़ेगा। तो घर वाले ये समझते थे कि जैसे मेरे पापा और मम्मी भी इसी लाइन में है, एजुकेशन की लाइन में ही है, तो वो ये कहते थे आगे नहीं टाइम लगता है कॉलेज लेक्चरर में, तो एक बार दूसरे कोई एग्जाम वगैरह की तैयारी कर ले पहले, स्टेप बाय स्टेप बढ़ते हैं।
अच्छा अच्छा अच्छा। हम्म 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 हम्म।
अब मैं पढ़ने में लगा रहता था, तो वो मेरे को थोड़ा सा क्या है कि नेगेटिव मोटिवेशन भी देने की ट्राई करते थे कि भाई कि नहीं और इतनी तैयारी करेगा किसी और में तो हो ही जाएगा।
हाँ हाँ, होता ही है, हाँ। हम्म
तो तैयारी करते रहे। फिर जब लास्ट में मैंने मेरा वो रोल नंबर देखा लिस्ट में, तो मैंने सोचा ये रिजर्व लिस्ट है फर्स्ट, तो क्योंकि कंपटीशन के बाद बच्चे मार्क्स भी अपने बहुत ज़्यादा ज़्यादा बताने लगते हैं, तो मैं सोचा कि ये तो पॉसिबल ही नहीं है, फर्स्ट कैसे आ सकती है।
हम्म हम्म। अच्छा अच्छा। सही बात है, एकदम सही है। हम्म। हाँ हाँ हाँ।
फिर मेन लिस्ट मैंने दोबारा देखा, उसमें लिखा था मुख्य सूची, तब मेरा रोल नंबर पे आगे फर्स्ट लिखा।
अच्छा।
तो मैंने पूछा कि भाई ये पॉसिबल है, मतलब एक है तो एक ही है क्या, फर्स्ट रैंक है क्या?
हम्म हम्म हम्म। हाँ सही बात है, हाँ हाँ।
तो उन्होंने कहा कि नहीं हाँ फर्स्ट ही है तेरा।
हम्म हम्म हम्म।
तब मेरे को लगा कि हाँ मैं सही डायरेक्शन में था। मतलब डेडिकेशन के साथ मेहनत करें तो पॉसिबल है चीज़ें, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है इसमें।
देखो, ये चीज बहुत अच्छी लगी मुझे कि आपने एकदम ईमानदारी बेबाकी के साथ ये सवाल का जवाब दिया, क्योंकि आपकी जो सिचुएशन थी, चलिए आपके पास ज्यादा एक्सपीरियंस नहीं था, लोग नेगेटिवली बात भी कर रहे थे कि यार आप पढ़ रहे हो तो हो जाएगा, लेकिन डायरेक्ट आप असिस्टेंट प्रोफेसर में कैसे पहुंच पाएंगे, ऐसा नॉर्मली होता है, लोग हंसते भी अंदर ही बात करते हैं, पढ़ रहा है।
मेरा जिस दिन रिजल्ट आया था मैं उदयपुर जा रहा था और बस में मैंने भी देखा तो रेल में मुझे भी उस दिन पता नहीं था कि आगे जो ये 7 लिखा हुआ है, 7 लिखा हुआ है, इसका मतलब क्या है। मैं भी कई लोगों से पूछा कि भैया 7 का मतलब ये रैंक है क्या, तो आपने वो सिचुएशन एकदम से सही बताई और आपके लिए रेल में एक बहुत बड़ा सरप्राइज था। लेकिन इस सरप्राइज के पीछे जो थे ना वो आपकी ईमानदारी से की गई मेहनत थी और वो ईमानदारी से की गई मेहनत फलीभूत हुई। मतलब कहने का मतलब ये है कि कोई भी बच्चा टॉप कर सकता है यदि वो सच्चे मन से उस विषय को जी लेता है, उस विषय की दिशा में सही तरीके से आगे बढ़ जाता है। तो आपने अपना पहला कंपटीशन दिया और इतनी गजब की रैंक के साथ आप सेलेक्ट हुए। तीसरा सवाल मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि कभी ऐसा लगा जब डीयू में थे, नॉर्मली डीयू में जाना भी एक बच्चों का सपना होता है और वहाँ एक अलग इन्वायरमेंट होता है, पूरे ऑल इंडिया के बच्चों से आप मिलते हैं, वहाँ अलग अलग बातें होती हैं, कभी कभी ऐसा नहीं लगता था कि नहीं अपन गलत आ गए, या कभी डिप्रेशन हावी होता है कि यार पता नहीं ये लोग इतनी बड़ी बड़ी बातें करते हैं, क्या हम इन बच्चों के बीच में से निकल पाएंगे क्या? कभी ऐसा मौका आया और आप अपने आप को कमजोर महसूस किया और फिर कैसे निकले, कभी हुई स्थिति ऐसी?
हाँ, मतलब ऐसा इनिशियल डेज में बहुत हुआ था फर्स्ट ईयर तक, क्योंकि फर्स्ट ईयर में ये कहानी थी कि हम कस्बाई ज़िंदगी से आते हैं और कॉस्मोपॉलिटन शहर में एकदम से जाते हैं, तो फिर ऐसा लगता है कि बहुत अलग स्पेस में हैं हम लोग।
हाँ सही बात है।
तो वो जो लोग वगैरह मिलते थे उनका लिटरेचर में इंटरेस्ट नहीं था, मगर उनकी कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छी थी। तो उनको देख के डर लगता था कि यार यहाँ तो मुश्किल है, नहीं कर पाएंगे शायद।
सही बात है। हाँ। <laughs>
फिर हमारे लिटरेरी थियरी नाम का एक पेपर चला करता था, वो सेकेंड ईयर में से फोर्थ सेमेस्टर में जहाँ तक मेरे याद आ रहा है उसमें था। तो उसमें सबको दिक्कत होती थी और मैं पढ़ लेता था, क्योंकि मेरे को ये था कि इस चीज़ को ओवरकम करने के लिए पढ़ना पड़ेगा।
अच्छा अच्छा।
तो जब लिटरेरी थियरी आया तब वो मेरे पास आने लगे सारे के सारे, तब मेरे को पता चला कि ये तो शोशाबाजी है ज़्यादा, कायदे से पढ़ेंगे तो हो ही जाए।
अच्छा। हम्म
तो वो डिप्रेशन था उस वक्त, थोड़ा सा ऐसे बहुत ज़्यादा अजीब लगता था।
हम्म हम्म
फिर इसी के बाद नेट वगैरह की तैयारी मैंने शुरू करी थी, तब मेरा JRF नहीं हुआ था।
हम्म हम्म हम्म, अच्छा।
तो वो फेज़ मैं, क्योंकि मेरे को लगता है कि दो फेज़ में अपन चले जाते हैं, एक तो किस्मत पे भरोसा करने लगते हैं बहुत ज़्यादा जब फेलियर आता है खुद को सेटिस्फाई करने के लिए, और किस्मत मतलब ऐसा वर्ड है कि इसको कहीं भी रख सकते हैं कि नहीं हो रहा है तो भी ठीक है कि किस्मत है खराब है, और हो जाए तो मतलब वो मेहनत, वो फिर पता चल जाता है कि किस्मत कितना काम आती है।
हम्म। सही बात है। हम्म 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 हम्म, सही बात है। हाँ सही बात है। किस्मत में नहीं था, सही बात है, हाँ सही बात है। सही बात है।
तो वो अलग फेज, तो उसने मेरे को बता दिया था कि तैयारी, मैंने जितने भी नेट के नोट्स बनाए थे इंग्लिश के, वो सब मैंने कॉलेज लेक्चर की तैयारी शुरू करने से पहले सारे के सारे फाड़ के अलग डाल दिए थे, क्योंकि मेरे को था कि इन्हीं से वापस शुरू करूँगा, वापस वही कहानी होगी।
हम्म हम्म हम्म, अच्छा। हाँ। Very good.
तो ज़ीरो से फिर मैंने वापस सब्जेक्ट,
अच्छा, वापस इसको एकदम नए सिरे से तैयार किया आपने।
हाँ सब्जेक्ट को भी और जीके का भी, जैसे लोग बताते रहते हैं कि कई लोग कहते हैं कि 1.5 साल में तैयार होता है राजस्थान का जीके।
हम्म हम्म हम्म।
राजस्थान का जीके अप्रोक्स 3-4 महीने बहुत है।
बहुत होते हैं ये, मैं बच्चों को बोलता हूँ, बच्चे घबराते जल्दी हैं कि कॉलेज लेक्चर का थर्ड पेपर पता नहीं क्या आता होगा, लोग डराते बहुत हैं, माहौल बहुत बनाते हैं।
हाँ। माहौल।
मैंने ये चीज नोट की कि हमारे कई साथी होते हैं वो भी इस चीज को लेकर, चाहे खुद ने कुछ भी नहीं पढ़ा हो, और रियल में ही होता है। मेरे जीके में बहुत अच्छे नंबर थे जो पिछले वाले असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती परीक्षा थी, मतलब लगभग हमारे जो सर्किल था उसमें सबसे अच्छे नंबर थे मेरे जीके में।
हम्म हम्म
और मैंने महसूस किया है रियल में कंपटीशन कॉन्फिडेंस का होता है।
हम्म।
एग्जाम हॉल में आप कितने कॉन्फिडेंस के साथ उतरते हैं और कितनी सिलेक्टेड चीजें आपने ली हैं। अब जीके बहुत अच्छा है, कितनी बुक्स पढ़ लो, इतनी गाइड है, सब कुछ इतना है, लेकिन यदि आपको थोड़ा सा उस पैटर्न का पता चल जाता है तो आप 2.5-3 महीने में राजस्थान के जीके को बहुत अच्छे से कवर कर सकते हैं और बहुत गजब की परफॉर्मेंस दे सकते हैं। और आपके लिए नया जीके एकदम नया था, आपने कॉम्पिटिशन दिया ही नहीं था, और उसके बावजूद आपका ये विचार है जीके के प्रति, मतलब ये ईमानदारी भरी राय है कि रियल में ज्यादा तनाव नहीं लें इन चीजों को लेकर, भारी भरकम छवि अपने माइंड में नहीं बनाए कि सर कैसे हो पाएगा, कैसे कर पाएंगे, जीके बहुत लोग डराएंगे आपको कि थर्ड पेपर पता नहीं क्या है, आपका नहीं होगा, इसके लिए इतना पढ़ना पड़ता है, लोग इतने सालों से पढ़ रहे हैं, कुछ नहीं है।
बिल्कुल एकदम है। दिया नहीं जी।
पीयूष आपके सामने है और इन्होंने इस बात को साबित किया है कि बहुत कम समय में, बहुत कम एज में, पहले कंपटीशन में आप बाकी पूरी भीड़ से अलग हो सकते हो, और यही प्रूव करना आप लोगों को। तो आपका जीके भी आपने मेंटेन किया, विषय को भी आपने, और कंप्लीटली सबसे बड़ी बात मैं पूछना चाहूंगा, इस दौरान आपने क्या सेल्फ स्टडी की या किसी कोचिंग की सहायता ली इसके लिए?
नहीं, पूरा सेल्फ स्टडी था मेरा।
पूरा सेल्फ स्टडी की, बहुत बड़ी बात है।
कोई
और हमेशा मैं इस चीज को बोलता हूं कि यदि सही दिशा में मेहनत कर रहे हो, अब गाइडेंस ही होती है। अब निश्चित रूप से मान लीजिए मैं पीयूष जी से निवेदन भी करूंगा कि अपने अवनी एजुकेशन ऐप पे ये आप लोगों के लिए इंग्लिश विषय के लिए स्पेशली गाइडेंस दें कि बच्चों को फायदा मिले, कि हर बच्चा समर्थ नहीं हो सकता है कि वो किसी इंस्टीट्यूट में जाए और वो पढ़ पाए। और ये उद्देश्य भी मेरा यही है कि हमें एक ऐसी लाइन मिले, ऐसे लोगों का गाइडेंस मिले जिन्होंने बहुत गलतियां ना करते हुए उस विषय में अपने आप को जिया है। तो निश्चित रूप से इनकी ये बात कि सेल्फ स्टडी के दम पे बिना किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट के इन्होंने अपने आप को साबित किया, पूरा रास्ता में इनकी फर्स्ट रैंक आई है। और एक ऐसे विषय में जहां नेट भी बड़ी बात मानी जाती है, क्योंकि मैंने सुना है कि इंग्लिश में नेट नहीं होती, जिसकी नेट हो जाती है वो बहुत आगे बढ़ जाता है। क्या ऐसा नेट को लेकर, जेआरएफ को लेकर कुछ ऐसा है क्या?
नहीं, इंग्लिश में थोड़ा सा मतलब ज़्यादा वैक्यूम है। तो इसमें लगता है लोगों को कि एक तो फॉरेन लैंग्वेज है पहली बात तो, दूसरा ऐसा लगता है कि इंग्लिश में नेट बहुत बड़ी कोई तोप चीज़ है कि भाई कोई ऐसा अर्जेंटीना जिस पे फतेह नहीं हो सकती, मगर ये है नहीं।
ठीक है, अच्छा, हाँ। <laughs>
इंग्लिश में नेट बहुत, क्योंकि अभी नेट का पैटर्न ही ऐसा बना रखा है, जिसका फर्स्ट पेपर अच्छा है वो जेआरएफ तक निकल जाएगा, मगर फिर आप नेट निकालने के बाद भी कॉलेज लेक्चरर जैसे एग्जाम में सब्जेक्ट बहुत स्ट्रॉन्ग चाहिएगा अपन को, तो सब्जेक्ट को तो पावरफुल रखना ही रखना है, मगर फर्स्ट पेपर अगर साथ में आपका ठीक है, मैथमेटिक रीजनिंग के सवाल ठीक हैं, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है।
अच्छा।
इंग्लिश में नेट मैं मानता हूँ कि बाकी जितने सब्जेक्ट में जैसी नेट है वही इंग्लिश की है, ऐसा कुछ भी नहीं है कि नेट पॉसिबल नहीं है, क्योंकि मैंने एमए के टाइम पे मेरा नेट कर लिया था, तो नेट तो मेरे को कभी नहीं लगा कि बहुत ज़्यादा मुश्किल चीज़ है।
अच्छा अच्छा, वेरी गुड।
मैथमेटिकल वाले पोर्शन में मेरे हमेशा दिक्कत रही और कुछ गलतियां भी, क्योंकि मैं इनिशियल एज में था कंपटीशन के, तो फर्स्ट पेपर के प्रिपरेशन में जो मैं बता रहा हूँ कि स्मार्ट स्टडी नहीं थी मेरी। उसके बाद मुझे कॉलेज लेक्चर में वो इम्प्लीमेंट करी मैंने, जो जो चीज़ें थी, जैसे अपने थर्ड पेपर का ही है, थर्ड पेपर में मैंने जीके जैसे तैयार किया था, वो पूरा एक स्मार्टली तैयार किया था।
जी जी।
तो जीके का कोई भी क्वेश्चन देखता था तो मैं कॉन्फिडेंट होता था कि ठीक है ये मैं कर रहा हूँ। तो स्मार्ट स्टडी से हो जाती हैं पॉसिबल चीज़ें।
सबसे बड़ी चीज यही है, अनावश्यक मेहनत ना करें, वही चीजें करें जिनसे परिणाम आने वाला है। मतलब आपको वो सेलेक्ट चीजें करनी पड़ेंगी, चाहे जीके पढ़ रहे हैं, सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, तो स्मार्ट स्टडी आज की बहुत जरूरी आवश्यकता है। और इस भीड़ भरे कंपटीशन में तो बहुत जरूरी है, क्योंकि पूरी भीड़ एक लय पे चल रही है, एक रास्ते पे चल रही है। तो हमें कहीं ना कहीं खुद का रास्ता बनाना है, हमें उन चीजों को लेना है जो हमें भीड़ से अलग कर दें। कम समय में कम मेहनत के साथ बहुत अच्छी रैंक लाई जा सकती है, ये मैं आपको बार बार बोल रहा हूं, और आपको इन चीजों को फॉलो भी करना है। अनावश्यक डरे नहीं कि इंग्लिश में नेट नहीं होती, इस विषय में नेट नहीं होती, सर इस विषय में जीके बहुत टफ आता है, इस कंपटीशन में सर कैसे होगा, इतने कम समय में क्या कॉलेज लेक्चर बना जा सकता है, क्या ग्रेड फेस्ट बना जा सकता है। ये पता नहीं कितने सारे फितूर्स बना रखे हैं लोगों ने, और वो डराते हैं आपको बड़ी बड़ी बातें दिखाकर, और आपको लगने लग जाता है कि शायद हमारे बस की बात नहीं है, और आप उससे अपने आप को दूर कर लेते हैं और अपने एक छोटे से सपने के साथ आप जीना शुरू कर देते हैं। सपने बड़े देखो, उनको पाने के लिए स्मार्ट तरीके अपनाओ, 100% आप बहुत बेटर करेंगे। एक पीयूष जी मैं एक बात बताऊंगा, आपका खैर पारिवारिक बैकग्राउंड बहुत स्ट्रांग रहा है, मम्मी पापा एजुकेशन में थे तो आपको एक बड़ा सपोर्ट मिला है। शादी आपकी हो गई?
नहीं अभी
नहीं हुई, ये बहुत बड़ी बात है। तो ये कोई इसका कोई फायदा मिलता है कि आप बैचलर हो? कई लोग कहते हैं कि शादी के बाद बहुत प्रॉब्लम आती है, आपने कोई ऐसा फेस किया क्या? आपकी क्या राय है इसके ऊपर?
नहीं, ये मेरे को लगता है कि बहुत ज़्यादा मिथ्स बना रखे हैं ऐसा कुछ, क्योंकि मैं जब दिल्ली यूनिवर्सिटी में था और अभी तैयारी के ड्यूरिंग भी हमारा जैसे कोई दोस्त हुआ, कोई दोस्त हुई, तो उससे पूछते थे कि आज तुमने कितने घंटे पढ़ाई करी, तो वो कहते थे कि आज मैंने 4 कर ली, तो मैं कहता हूँ मैंने भी 4 कर ली।
अच्छा अच्छा हम्म। हाँ हम्म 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 हम्म
अब उस दिन जिस दिन डीमोटिवेटेड होते थे तो सामने से अगर वो लड़का और लड़की ये बोल दे कि नहीं तू कर लेगा, तो बहुत फ़र्क पड़ता था।
हम्म हम्म, सही बात।
तो आप शादीशुदा हैं और आपकी बेटर हाफ आप अगर आपको ये कहे कि आप कर लोगे, तो वो तो बहुत सही चीज़ है, मेरे को नहीं लगता पॉजिटिव मोटिवेशन है वो।
हम्म। हाँ, पॉजिटिव मोटिवेशन मिलता है उससे। ये बहुत सही बात कही आपने। हाँ, लोग अलावा से मैं भी ये बोलता हूँ उन चीजों को कि अनाप मत लें। जैसे पीयूष जी के साथ चलो ठीक है, अलग सिचुएशन है, लेकिन ये इस चीज को कह रहे हैं कि मतलब कहीं ना कहीं हमें इन चीजों को बोझ ना मान के कहीं ना कहीं हमें उनसे इंस्पिरेशन ले सकते हैं अपन। कोई ना कोई हमारी लाइफ में कोई ऐसा इंसान होता है जो हमें कहता है कि यार कर लेंगे, हो जाएगा। तो इन चीजों से बाहर निकलिए। लाइफ में किसी भी समय और कुछ भी शुरू किया जा सकता है और कोई इंसान आपकी सफलता में बाधक नहीं बन सकता, बशर्ते कि तुम अंदर से ना मान लो। ये हमेशा याद रखना। पीयूष जी, एक सवाल और पूछना चाहूंगा मैं कि इंग्लिश विषय को लेकर बच्चा चाहे वो ग्रेड फर्स्ट करना चाहता है, कॉलेज लेक्चर बनना चाहता है, नेट की प्रिपरेशन करना चाहता है, तो उसको बच्चे को कैसे कहां से प्रिपरेशन शुरू करनी चाहिए, क्या चीजों को उसको देखना चाहिए, इसको लेकर आप अपनी कोई राय देना चाहेंगे जो बच्चे भविष्य में इस एग्जाम को देंगे उनके लिए?
सबसे पहली चीज़ तो जैसे अपने यहाँ पे एटमॉस्फेयर है कि फर्स्ट इंग्लिश में फर्स्ट ग्रेड तक सोचते हैं लोग, इससे ज़्यादा सोचते नहीं, क्योंकि उन्हें डर है कि नेट तो होगा ही नहीं।
जी जी, इससे ज़्यादा नहीं सोचता है। डर है, सही बात है। हाँ हाँ हाँ।
जैसे कई लोगों से मैंने भी सुना है कि शादी हो गई अब नेट नहीं होगा, तो इसका लॉजिक मुझे अभी तक समझ में नहीं आया शायद, और आएगा भी नहीं किसी को कि ये कौन सा लॉजिक है, शादी हो गई नेट नहीं।
हाँ, सही बात है। हाँ।
तो वैसे ही है कि अगर आगे वाली स्टेप लें अपन फर्स्ट ग्रेड के बाद में, तो नेट बहुत ही बेसिक सा एग्जाम, जैसे इंग्लिश के लिए 5 तो बेसिक बुक किताबें हैं, 4-5 उनको रखा जा सकता है, ऑथेंटिक बुक्स हैं।
हम्म हम्म हम्म।
उसके बाद में ज़्यादा देखें तो विकिपीडिया इतना यूजफुल है, इंटरनेट के सोर्सेज उनको फॉलो किया जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, वो बहुत सही है, वो चीज़ें हैं।
अच्छा अच्छा। हम्म हम्म हम्म। कोई दिक्कत नहीं।
जैसे फर्स्ट ग्रेड में लिटरेचर का पोर्शन और ग्रामर का पोर्शन दोनों आते हैं।
दोनों आते हैं।
ग्रामर के लिए कोई भी एक ऑथेंटिक किताब उठा ली जाए, जैसे रेन मार्टिन उठा ली,
हम्म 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 हम्म।
कोई दूसरी इंग्लिश की ग्रामर की इजी लगे कोई भी, जैसे मैं रेन एंड मार्टिन से पढ़ा था तो रेन एंड मार्टिन है, या फिर लिटरेचर वाले पोर्शन के लिए देखा जाए तो लिटरेरी डिवाइसेस वगैरह फर्स्ट ग्रेड वगैरह में बहुत ज़्यादा पूछी जाती हैं।
हाँ, जो भी उसको इजी लगे, हाँ हाँ, सही बात। अच्छा अच्छा अच्छा। हम्म हम्म हम्म
तो MH Abraham की किताब है, जो कहीं चले जाओ उससे बाहर ना तो मैंने आरपीएससी के पहले क्वेश्चन पेपर देखे हैं उनसे कुछ बाहर आया है, ना कोई दूसरी कोई ऐसी कोई ऑथेंटिक किताब है कि उसी से क्वेश्चन उठा रहे हैं।
हम्म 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 हम्म
नेट के लिए स्पेसिफिक किताबों की बात करें तो सबसे पहली जैसे किताब है, सबसे टफ पोर्शन स्टूडेंट्स को लगता है वो लिटरेरी थियरी का लगता है।
हम्म, जी जी।
तो थियरी में हमारे syllabus में एक किताब चला करती थी पीटर बैरी की, बिगिनिंग थियरी नाम से, वो बहुत कमाल की किताब थी थियरी में।
हम्म हम्म। अच्छा अच्छा। हम्म
उसके बाद पीके नायर की भी किताब है, वो बनाया इस पर्पज से गया है कि कंपटीशन एग्जाम के हिसाब से, ज़्यादा एनालिटिकल नहीं है मगर फैक्ट्स ज़्यादा है उसमें।
हम्म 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 हम्म,
और फिर उसके साथ साथ विकिपीडिया, अगर थियरी के पोर्शन को डील करना है।
ठीक है। जी जी।
फिर पोइट्री पे क्रिटिसिज्म पे किताबों की बात आती है तो क्रिटिसिज्म के अंदर भी बी प्रसाद की किताब है या फिर हबीब की जो बुक आई है, उनमें से कोई सी भी अपन ले सकते हैं।
हम्म हम्म,
उसके साथ में विकिपीडिया अगेन, इंटरनेट बहुत यूजफुल है क्योंकि हर 6 महीने में पेपर बन रहा है नेट का, तो वो हर बार उस बुक से फॉलो नहीं करेंगे, उसका एक लिंक विकिपीडिया पे मिल रहा है, उसमें हाइपर लिंक है बहुत सारे, वो ढूंढते जाएंगे, वहां से क्वेश्चन उठेंगे।
ठीक है। हम्म हम्म हम्म। बुक से फॉलो नहीं करेंगे। ठीक है।
इसी तरह से क्वेश्चन बनते हैं। और फिर मेन लिटरेचर की बात करें, जैसे ब्रिटिश लिटरेचर है, इस अब नेट का जो पैटर्न देखा जा रहा है ब्रिटिश लिटरेचर से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
हम्म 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 हम्म
तो उसके लिए अगर ब्रिटिश लिटरेचर की ओवरऑल हिस्ट्री को समझना हो तो मैंने 2 किताबें पढ़ी थी। एक तो <clears throat> उसकी विलियम जे लोंग पढ़ी थी सबसे पहले, मैंने शुरू उसी से किया था ताकि मुझे बेसिक आइडिया पता चल जाए।
हम्म। हाँ ठीक है।
उसके बाद मैंने जो पढ़ी थी वो रूटलेज की हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर थी, वो भी बहुत कमाल की किताब थी पढ़ने के हिसाब से।
हम्म। अच्छा अच्छा अच्छा।
उसके बाद कई किताबें हैं आप ले सकते हैं, कॉम्पटन रैकेट की ले सकते हैं, मगर एक बुक हिस्ट्री की। फिर एक एक राइटर को पर्टिकुलर उठा के एक एज करने के बाद नेट के और सेट के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जरूर देखना,
जरूर देखना चाहिए, क्वेश्चंस तो बहुत जरूरी है।
जितने आपने क्वेश्चन, क्योंकि मैंने कॉलेज लेक्चर में भी यही किया था।
हम्म।
मैंने यूपी, हरियाणा, वेस्ट बंगाल, राजस्थान के सेट देखने के बाद नेट के पेपर ये जरूर लगाए थे, और मैं कह रहा हूं कि 15 से 20 क्वेश्चन थे आराम से, क्योंकि पेपर बनाने में मेहनत आप जितना पढ़ रहे हैं उतनी नहीं होगी।
हम्म। वहां से निकल जाते हैं। हम्म। सही बात है।
पेपर 19-20 वही है,
वही है, सही बात, वहीं से आना है।
वहीं से आना है।
सही बात कर रहे हैं एकदम से।
अभी हम सोच भी रहे हैं कि सर के साथ आगे कुछ नेट का या फिर कॉलेज लेक्चरर के जो भी कंपटीशन एग्जाम आएंगे तो आपकी जो भी गाइडेंस वगैरह की आपको ज़रूरत होगी, आपकी पूरी हेल्प, क्योंकि मैं इसी फील्ड में मेरा मतलब जुनून है पढ़ाना और पढ़ना।
हम्म। जरूर जरूर जरूर, बहुत बढ़िया बात भी अच्छी लगती है आज के टाइम में।
तो
नॉर्मली होता है कि सिलेक्शन होने के बाद हम सोचते हैं ठीक है, अब इनसे मेरी बात हुई तो ये कह रहे थे मुझे कॉलेज में पढ़ाना बहुत अच्छा लगता है। अब हो उल्टा रहा है कि आजकल कॉलेजों में आजकल असिस्टेंट प्रोफेसर जो हैं वो बाबू बन के रह गए हैं, क्लर्क की कार्य ज़्यादा करवाए जाते हैं, तो कहीं ना कहीं पीड़ा है। तो कहीं ना कहीं हम इन बच्चों के माध्यम से अपने इस सपने को, ड्रीम को पूरा कर सकते हैं। पीयूष जी, एक अंतिम सवाल मैं आप लोगों से आपसे पूछना चाहूंगा। ये लिस्ट अपन उपलब्ध करवा देंगे इन बच्चों को, जो बुक्स की लिस्ट है आपने जो स्पेशली आपने जिनको पढ़ा है, ताकि बच्चों के पास वही चीज जाए जो अनावश्यक ना जाके कि ये चीजें मैं अच्छे से कर लूंगा तो मेरा हो जाएगा, याद रखना। एक अंतिम सवाल मैं आप लोगों से आपसे पूछना चाहूंगा कि आज का ये दौर है, भीड़ का दौर है, बच्चा बहुत जल्दी डिप्रेशन में भी आता है, बच्चा भ्रमित बहुत ज्यादा है कि मैं ये करूं कि मैं वो करूं, अपना एक डिसीजन नहीं ले पा रहा है। आपने एक चीज को चुना, बड़े स्मार्ट तरीके से आपने स्टडी की और पहले कंपटीशन में आप कर गए। अंतिम रूप से आपको आज के समय में इन बच्चों के लिए सफलता का क्या मूल मंत्र आप इन बच्चों को बताना चाहेंगे, जिनको फॉलो बच्चों को करना चाहिए और जिनसे बच्चा ये डिस्ट्रैक्ट रहता है, अलग-अलग चीजों से भागता रहता है और एक जगह अटेंशन नहीं कर पा रहा है, इनके लिए आप क्या कहना चाहेंगे बच्चों?
इनके लिए जैसे सबसे पहली बात तो ये है कि हम खुद ही उसके लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। जैसे ये वाला फेज तो आएगा सबके लिए कि क्या करना है।
सही बात है।
जैसे हम छोटे थे, मेरे को याद है मैं थर्ड फोर्थ में था तब मेरे को बस का कंडक्टर बनना था।
अच्छा।
धीरे धीरे आए तो क्रिकेटर बनना था, फिर धीरे धीरे आए तो ये था कि दिल्ली यूनिवर्सिटी में जाना है, फिर धीरे धीरे आए तो घर वालों ने दिमाग में भरा था कि यूपीएससी करो, फिर धीरे धीरे हुआ तो कि नहीं अब कॉलेज लेक्चरर है।
हाँ, हाँ,
जब मैच्योर हुए तब लास्ट एक पॉइंट पे पहुंचे कि ये करना है। तो वो फेज तो ऑब्वियस सी बात है सबकी ज़िंदगी में आएगा।
सबकी जिंदगी में आता है, सही बात।
मगर हम गलती ये करते हैं, जैसे मुझे एक किस्सा याद है, मैं पहली बारी जब दिल्ली यूनिवर्सिटी क्लास में था तो मेरी एक प्रोफेसर हुआ करती थी, तो मैं पासबुक लेके गया था क्लास में, तो उन्होंने मेरे को बुलाया, पासबुक उठाई और बाहर फेंक दी कि आज के बाद मेरी क्लास में ये लेके मत आना।
अच्छा अच्छा। हाँ हाँ हाँ। अच्छा। हम्म।
तो अगर एक चीज़ डिसाइड करके करना, जैसे एजुकेशन की लाइन है, उसमें पासबुक कल्चर से जितना बच सकते हो आप लोग,
बचना चाहिए, सबसे बड़ी बात।
क्योंकि आप कॉलेज के फर्स्ट ईयर का पेपर भी पासबुक, वो जो वीक टाइप की किताब है वो वन वीक में आप वन नाइट पढ़ते हो, और आगे बीएड मान लो या फिर कोई भी एग्जाम मान लो, सारे वन।
हाँ, 1 वीक से पढ़ते हैं। <laughs> हाँ हाँ, सही बात है, वो आदत पड़ी हुई है इन बच्चों को, प्रॉब्लम तो ये है।
तो जब बेस नहीं बनेगा फिर इधर उधर भटकेंगे कि मेरे का ये आदमी मेरा तैयार करा सकता है, ये करा सकता है, तब फिर वो उस मार्केट का हिस्सा बनेंगे धीरे धीरे।
सही बात है।
तो मेन है कोचिंग गाइडेंस पूरा देती है, मगर कोचिंग में हर बच्चे का सिलेक्शन नहीं होता, क्योंकि उसका रीज़न यही है कि हम पासबुक कल्चर का बहुत ज़्यादा हिस्सा है।
सही बात है, नहीं हो सकता, एकदम सही बात।
तो उसी के लिए जैसे अभी कंपटीशन एग्ज़ाम जो भी हुए, मेरे पास करीबन 20-25 बच्चों में फ़ोन आए कि आपके नोट्स दे दो आप जो भी बनाए हैं।
अच्छा अच्छा, हाँ ये आदत है बच्चों की कि पता नहीं वो नोट्स पढ़ने से पता नहीं ये हो जाएगा।
हाँ, तो मेरे 2-3 लेके गए, फिर बोले यार इसमें समझ में नहीं आ रहा है।
हाँ हाँ
तो मैंने कहा नोट्स ये पर्सनलाइज हैं, तो मैंने कुछ एक चीज़ें छोड़ रखी हैं, वो हो सकता है वो आपको पता हो, वो मेरे को नहीं पता है, तो मतलब उल्टा चलेगा इसमें, ऐसे समझ में नहीं आएगा।
हाँ हाँ, सही बात है। हम्म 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 हम्म, सही बात है।
तो अभी इसी में मैं ज़्यादा फोकस रख रखा हूँ। वो तो मेरे जैसे अभी भी फ़ोन आ रहे हैं तो मैं उन नोट्स को एक बार थोड़ा सा सिस्टमेटाइज कर रहा हूँ, ताकि किसी को ज़रूरत पड़े तो वो देख।
हम्म हम्म हम्म। हाँ, तो बच्चा आराम से उनको पढ़ सके, ये जरूरी भी है कि बच्चों के पास एक व्यवस्थित मटेरियल उन बच्चों के पास हो तो अच्छे से फायदा उठा सकें।
हाँ।
बहुत बढ़िया, मेरे अनुसार पीयूष जी ने लगभग हर चीज को बड़े आराम से और शॉर्ट में आप लोगों को बता दिया है। फिर भी कोई भी गाइडेंस होगी वो उपलब्ध रहेंगे पीयूष जी, और जितना इनसे इंटरेक्शन हो सकेगा, जितनी आप लोगों के लिए हेल्प हो सकेगी, मैं कोशिश करूंगा कि हमारे अवनी एजुकेशन परिवार की ओर से आप लोगों तक ये पहुंच उपलब्धता सुनिश्चित हो सके। याद रखना, जो कॉलेज लेक्चर का थर्ड पेपर है उसके लिए भी हम प्रयास कर रहे हैं कि एक ऑथेंटिक मैटर, ठीक है, बहुत शॉर्ट के अंतर्गत आपको उपलब्ध करवाया जाए, जिसके लिए ओम प्रकाश जी सर हैं, मैं हूं, हम दो चार लोग मिलकर प्रयास कर रहे हैं कि बहुत शॉर्ट एंड स्वीट वही चीजें जो आपको उनको पढ़ने के बाद अनावश्यक नहीं पढ़ना पड़े। ये प्रयास है कि सिलेक्टेड चीजों के साथ अपन आगे बढ़ें, ताकि अनावश्यक मार्केट के कंटेंट से बचते हुए और अपने भीड़ को चीरते हुए अपना एक स्थान सुनिश्चित कर पाएं। ये हमारा सबका उद्देश्य रहेगा। पीयूष जी आप आए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका कि इन बच्चों को स्पेशली ये भ्रम जरूर दूर हुआ होगा कि टॉपर्स कोई अलग नहीं होते हैं, टॉपर हमारे बीच में से निकलते हैं। इनको उम्मीद भी नहीं थी और इन्होंने पूरी फर्स्ट रैंक ली। बस इन्होंने इतना किया कि अपने विषय से मोहब्बत की, उस विषय में अपना संपूर्णता के साथ दिया, ईमानदारी के साथ दिया। फिर ये चिंता नहीं की कि मेरा होगा कि नहीं होगा, मेरी रैंक आएगी कि नहीं आएगी। और ये मैं ही कहता हूँ, डिप्रेशन से बचना है तो परिणाम की चिंता मत करो।
तो अपना बेहतर देना है, फिर परिणाम हमेशा बेहतर आएगा। और तुम अनावश्यक चिंताओं में उलझे रहोगे तो निश्चित रूप से आप उससे पहले ही इतना डिप्रेशन ले लोगे कि शायद परिणाम अच्छा हो भी नहीं। तो कोशिश करें अपना बेहतर दें, 100% बेहतर आएगा। Thank you very much. इस इंटरव्यू से आपको काफी एक प्रेरणा मिलेगी, स्पेशली इंग्लिश विषय के बच्चों के लिए। Thank you.